किसान साथियों, आज हमारे मेहमान हैं डॉक्टर अतुल जोशी, जो कि एक वरिष्ठ पशु चिकित्सक रहे हैं और वर्तमान में आप परामर्शदाता के रूप में कार्य कर रहे हैं। आज आपसे बातचीत का विषय रहेगा पशु चिकित्सा में आयुर्वेद का योगदान। डॉक्टर अतुल जोशी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में। डॉक्टर जोशी, सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे, क्योंकि आप एक पशु चिकित्सक रहे हैं, कि पशु चिकित्सा में आयुर्वेद किस प्रकार से योगदान दे रहा है?
भारती जी, हम एक्चुअली आयुर्वेद जो है एक साइंस है जिसका मतलब ये है कि आयुर माने जीवन और वेद माने विज्ञान। तो आयुर्वेद एक ऐसा विज्ञान है जो किसी भी जीवित प्राणी के लिए, उसमें खाली मनुष्य नहीं आते, मनुष्य भी हैं, पशु भी हैं, यहाँ तक पौधे भी हैं और यहाँ तक कि मधुमक्खियाँ, इन सब का जो है आयुर्वेद के इसके लिए बहुत अच्छा एक इलाज बोलिए या उनका उपचार के लिए आयुर्वेद का एक बहुत बड़ा योगदान है।
जी, तो क्या पशु चिकित्सक में वर्तमान में आयुर्वेदिक दवाओं का प्रयोग होता है?
एक्चुअली क्या है सर, आयुर्वेद तो बहुत वैदिक काल से ही चला आ रहा है और अगर मैं बोलूं तो अतिशयोक्ति नहीं होगी कि महाभारत काल में और वैदिक काल में भी शालिहोत्र जो थे एक बहुत अच्छे पशु चिकित्सक माने जाते थे। उन्होंने इसी पशु चिकित्सक में मेडिका मीडिया भी निकाला था जो उन्हीं के द्वारा रचित था। और साथ में अगर आप देखें कि महाभारत काल में भी नकुल और सहदेव एक बहुत कुशल पशु चिकित्सक के रूप में रहे हैं, जो कि गाय और घोड़ों का बहुत चिकित्सा के क्षेत्र में बहुत उनका ज्ञान रहा है। आप देखेंगे कि गाय और घोड़े का इवन जो भी उनका खान पान ये होता है उसके लिए उन्होंने बहुत गहन अध्ययन किया था और इसीलिए घोड़े को आज भी चना और गुड़ दिया जाता है और गाय को दूध के लिए कई प्रकार की आयुर्वेदिक औषधियाँ दी जाती हैं, जिसे ये सब पुरातन काल से चला आ रहा है।
जी, आपने आयुर्वेद के इतिहास की बात बताई और आपने कहा कि वैदिक काल से ये प्रयोग में आ रहा है। जानना चाहेंगे आपसे, क्योंकि आपका व्यापक अनुभव है कि जो आयुर्वेदिक दवा है और एलोपैथिक दवा है, इसमें दोनों में बेहतर कौन सी है, क्या लाभदायक रहेगा?
आयुर्वेद एक जिसे कहते हैं ब्रह्ममंडलीय एक ऐसा विज्ञान है जिसका कि ब्रह्ममंडलीय ज्ञान है और प्रकृति जो हमारा पशु है वह प्रकृति के बहुत नज़दीक है। वो आप देखेंगे चाहे जंगल में हो या पुरातन काल से भी पशु अपना इलाज स्वयं करता था। आज भी हमारे अगर घर में चाहे कुत्ता हो या बिल्ली हो, कभी उनका अगर पेट किसी तरीके से अपचक हो जाता है या अपच होता है तो बाहर जाके वो घास, ऐसा घास सेलेक्ट करते हैं जिससे कि उनका पाचन सही हो जाए और उपवास रखते हैं। तो ये सब चीज़ पुरातन काल से ही चली आ रही है। तो आयुर्वेद का पशु चिकित्सा में बहुत बड़ा योगदान है।
जी, तो हम ये जानना चाह रहे थे कि अगर एलोपैथिक दवा दी जाए और आयुर्वेदिक दवा दी जाए तो कौन सी ज़्यादा फायदेमंद रहेगी एक ही बीमारी में?
हमारे यहाँ पशु चिकित्सकों की बहुत कमी है। जो पुराने हमारे अगर जो डाटा हमको मिले हैं 73 के, उसके हिसाब से उन्होंने बोला था एक लाख सड़सठ हज़ार पशुओं की संख्या को देखते हुए पशु चिकित्सक की आवश्यकता है। लेकिन आज अगर हम टोटल सब हर तरह के पशु चिकित्सकों को लें तो सिर्फ पैंसठ हज़ार सात सौ बीस के करीब हमारे पास पशु चिकित्सक हैं। इनके अभाव से पशु चिकित्सा को उतनी महत्ता नहीं मिल पा रही है या हम ढंग से नहीं कर पा रहे हैं। तो इस अल्प ज्ञान की वजह से हम एंटीबायोटिक का इवन किसान या हमारे और भी जो जिसे क्वैक बोल सकते हैं, ये लोग एंटीबायोटिक का अंधाधुंध इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसका कि दुष्प्रभाव बहुत ज़्यादा है पशुओं में भी और समाज में भी।
तो हम कह सकते हैं कि जो एलोपैथिक दवाएँ हैं उनका दुष्प्रभाव ज़्यादा है बनिस्बत आयुर्वेद के।
इसका कारण मुख्य ये है कि ए एम आर नाम की एक है कि इसमें क्या होता है, एंटीबायोटिक माइक्रोबियल रेजिस्टेंस एक बहुत बड़ी समस्या आ गई है। ये सिर्फ इसलिए आई है कि अंधाधुंध जो है एंटीबायोटिक का इस्तेमाल हो रहा है। इवन आप ये देखेंगे कि आने वाले 2050 में कम से कम एक करोड़ से भी ऊपर के इंसान और मनुष्य ख़त्म हो जाएंगे सिर्फ इस ए एम आर की वजह से, एंटीबायोटिक माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। और अफ्रीका और कई कंट्री में तो हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। ये सिर्फ इसलिए कि हमारे पास पशु चिकित्सा का ज्ञान बहुत लिमिटेड है और आयुर्वेद का अगर हम इस्तेमाल करें तो आयुर्वेद से ये हमारी पारंपरिक परंपरा है, अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो ए एम आर जैसी भयंकर ये प्रॉब्लम को हम टैकल कर सकते हैं आसानी से।
तो ये जो आपने ए एम आर बताया, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस, ये क्या होता है, थोड़ा विस्तार से हमारे किसान साथियों को बताएं।
रेजिस्टेंस, जी हाँ, एंटी माइक्रोबियल एक्चुअली क्या है, एंटीबायोटिक का जब हम इस्तेमाल करते हैं तो हर मर्ज की अलग-अलग एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करते हैं। और हम ये देखते हैं कि जो अल्पज्ञानी हैं, जैसे पशु हमारे पालक हैं या किसान हैं या और भी क्वेक हैं, वो जरा सी भी कोई बीमारी होती है पशुओं में तुरंत अपना वो दिखाने के लिए कि भाई एकदम इलाज हो गया है, ये ठीक हो गया है, तो एंटीबायोटिक। और आजकल कंपनियों ने नए-नए जनरेशन के एंटीबायोटिक मार्केट में उतारे हैं, जिनका इस्तेमाल बिना सोचे समझे हम लोग पशुओं में कर रहे हैं। अंततोगत्वा क्या होता है कि यही एंटीबायोटिक दूध, मांस और अंडे के रास्ते बाहर आते हैं, क्योंकि इनका विड्रॉल टाइम जीरो से दस दिन तक का होता है। अब इससे का मतलब ये है कि कुछ एंटीबायोटिक तो थोड़ी देर में निकल आते हैं, कुछ बहत्तर घंटे तक रहते हैं, कुछ अड़तालीस घंटे रहते हैं, कुछ दस दिन तक रहते हैं। तो इसका दुष्प्रभाव ये होता है कि हम जब उनका दूध लेते हैं या उनका मांस या अंडा लेते हैं, तो जितना भी उनका मांस, दूध, अंडा है उसमें रेजिडुअल इफेक्ट जो होता है वो हम लोग लेते हैं, तो आम जनता भी इससे प्रभावित हो जाती है और समाज में इसका बहुत बड़ा दुष्प्रभाव होता है। इसको बोलते हैं, अच्छा, जब बीमारी होती है अगर हम कोई एंटीबायोटिक देते हैं उस टाइम तो वो काम नहीं करेगा, उसी को ही एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस कहते हैं कि रेजिस्टेंस लेवल बहुत ज़्यादा हो गया है, Indiscriminate use of antibiotic.
यानी जो अंधाधुंध प्रयोग है एंटीबायोटिक का, उसके कारण उस एंटीबायोटिक का फिर उस मर्ज के इलाज में प्रभाव नहीं रह जाता, इसे रेजिस्टेंस कहते हैं। हम जानना चाहेंगे आपसे, क्या भारतीय जो डेयरी उद्योग है उसमें भी आयुर्वेदिक दवाओं का प्रयोग हो रहा है, उसको बढ़ावा मिल रहा है?
भारतीय डेयरी उद्योग में नीति निर्धारण हुआ है। आप अभी सन चौदह के बाद एक प्रत्यक्ष मंत्रालय आयुष मंत्रालय बना। उसके बाद अभी हमने सन 2019 में पशुपालन विभाग, मत्स्य विभाग और डेयरी विभाग का एक अलग मंत्रालय बना। तो इस क्षेत्र में कार्य हो रहा है, जिसमें कि एक एमओयू भी हुआ है कि हम आयुर्वेदिक दवाइयों का इस्तेमाल करेंगे और जो है एक पारंपरिक ज्ञान है और इसका इस्तेमाल से सिर्फ पशुओं का नहीं, आप देखिए कि जो रेजिडुअल इफेक्ट आता है वो गोबर में, गौमूत्र में आता है, वही फिर कृषि जगत में ये ज़मीन में इसका इस्तेमाल होता है। तो वहाँ पे भी जो हमारे अच्छे बैक्टीरिया हैं, ये कीटाणु हैं, वो उनका भी दुष्प्रभाव पड़ता है, वो इतने फर्टिलाइज नहीं हो पाते और इससे कृषि पे भी इसका दुष्प्रभाव है और उसका रेजिडुअल इफेक्ट जो है हमारे कृषि और फसलों में आता है, वही अनाज फिर हम लोग खाते हैं। इसलिए एंटीबायोटिक तो बहुत बड़ा एक दुष्प्रभाव के साथ साथ मैं तो कहता हूँ कि एंटीबायोटिक का इस्तेमाल तभी करना चाहिए जबकि बहुत ही अत्यंत आवश्यक हो। विदेशों में एंटीबायोटिक से ट्रीट किए हुए एनिमल को अलग कर देते हैं, उसका दूध नहीं लेते, उसका मांस नहीं लेते, उसका अंडा नहीं लेते।
जी, हमने सुना है कि पशु आहार में भी एंटीबायोटिक का प्रयोग किया जाता है, क्या ये सच है?
पशु आहार में एंटीबायोटिक का बहुत ज़्यादा प्रयोग पहले होता था और अभी भी कहीं कहीं जगह हो रहा है। वैसे तो डब्ल्यू एच ओ ने इसको बैन कर दिया। इसका क्या था कि पशु की ग्रोथ के लिए कि जल्दी से जल्दी पशु बढ़े, तो उन्होंने एंटीबायोटिक के ग्रोथ प्रमोटर के तौर पर फीड में इसका इस्तेमाल करना शुरू किया। 2009 में 7, 8 और 9 में इसको डब्ल्यू एच ओ ने भी बैन कर दिया था और कई जो है डेवलप कंट्री, यूरोपियन कंट्रीज़ ने बैन किया है। लेकिन अभी भी हमारे देश में ग्रोथ प्रमोटर के नाम पे एंटीबायोटिक खिला रहे हैं, जिसका कि बहुत बड़ा ही, मैंने जैसे पहले भी बोला, ए एम आर के अलावा इसका हर तरह से दुष्प्रभाव होता है।
जी, तो अंत में हमारे किसान साथियों से आप क्या कहना चाहेंगे कि किस तरह से हम आयुर्वेदिक जो दवाएं हैं या प्रोडक्ट्स हैं, ख़ास तौर से हम जड़ी बूटियों की बात कर रहे हैं, किस तरह से उनका प्रयोग किया जाए ताकि हमारे जो पशु हैं वो स्वस्थ रहें और एंटीबायोटिक्स का जो उपयोग है वो कम से कम हो?
किसान भाइयों देखिए, एंटीबायोटिक जैसे हमने पहले भी कई बार बोल रहा हूँ मैं, इसका दुष्प्रभाव क्या होता है आप देखिए कि आज हम थनैला मैस्टाइटिस है या कई तरह की ऐसी बीमारियां हैं जिनका हमारे अगर डायरेक्टली इनडायरेक्टली देखें कि आर्थिकी पे भी बहुत बड़ा प्रभाव पड़ रहा है। छब्बीस हज़ार करोड़ रुपया सिर्फ इसलिए हो जाता है कि हम लोग एंटी ये जो मैस्टाइटिस रोग है, इसके अलावा एफएमडी है, अगर ये चीज़ हम लोग करते हैं, इसके अलावा उसके दूध को हम प्रॉपरली इस्तेमाल नहीं कर सकते। और आज भी मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स को हम विदेशों में नहीं भेज सकते क्योंकि ये सब due to heavy use of antibiotic और उसका जो मेन रेजिडुअल इफेक्ट है वो दूध में आता है, दूध के प्रोडक्ट में आता है। तो यूरोपियन जितने भी कंट्रीज़ हैं या अमेरिका है, वो हमारे जो भी मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट को नहीं लेते और हमको विड्रॉल भी करना पड़ता है। इन सब के बाद आर्थिकी जो है हमारे किसान की प्रभावित होती है। जैसे मैंने अभी मोटे मोटे तौर पर बोला कि छब्बीस हज़ार करोड़ रुपया सालाना हमारा सिर्फ इसलिए नुकसान होता है क्योंकि हम एंटीबायोटिक को यूज करते हैं। और ये आयुर्वेद एक पारंपरिक ज्ञान है। आयुर्वेद का अगर हम लोग करें, ढंग से इस्तेमाल करें, एक तो उसका दुष्प्रभाव नहीं है, ना खेतों में दुष्प्रभाव है, ना उसका किसी पशु में या समाज में दुष्प्रभाव कभी नहीं होगा। तो आप लोग आयुर्वेद को जितना, अभी भी कई कंपनियां हैं जो इस क्षेत्र में बहुत काम कर रही हैं और अच्छे किस्म के आयुर्वेदिक दवाइयों को दे रही हैं।
तो डॉक्टर अतुल जोशी, आज आप इस कार्यक्रम में आए और आपने पशु चिकित्सा में आयुर्वेद के योगदान विषय पर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे किसान भाइयों के साथ साझा की। आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
मैं AKASHVANI DEHRADUN और भारती जी आपका बहुत बहुत, जिसे कहते हैं, हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ। धन्यवाद।